पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के नेता और पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की युवा विंग के अध्यक्ष रहे, पार्टी के प्रवक्ता रहे वहीदुर रहमान परा, जो पुलवामा से डीडीसी के मेंबर भी हैं, उन्हें नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी ने आतंकी संगठन हिजबुल मुजाहिदीन का टेरर फाइनेंसर कहा है। उन्होंने ये कहा है कि वहीदुर रहमान परा उस षड्यंत्र में शामिल थे जिस षड्यंत्र के जरिए हिजबुल मुजाहिदीन आतंकी संगठन के लिए पैसा जमा किया जा रहा था, पैसा इकट्ठा किया जाता था ताकि आतंकवादी गतिविधियां करने के लिए हथियार खरीदा जा सके। और उसके बाद साथ में ये भी कहा है एनआईए ने कि वहीदुर रहमान परा एक क्रूशियल प्लेयर थे जो political separatist terrorist nexus Jammu Kashmir में था, यानी नेताओं, अलगाववादियों और आतंकवादियों के बीच में जो गठजोड़ Jammu Kashmir में था, उस गठजोड़ का एक अहम हिस्सा थे पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के नेता और पूर्व secretary Jammu Kashmir state sports council, अब अब तो Jammu Kashmir स्पोर्ट्स काउंसिल हो गई है, उसके सेक्रेटरी भी वहीदुर रहमान परा रहे। उनके ऊपर इतने गंभीर और गंभीर इल्ज़ाम जो हैं नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी ने लगाए हैं। आज नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी ने सप्लीमेंट्री चार्जशीट तीन लोगों के खिलाफ फाइल की। इन तीन लोगों के नाम शाहीन अहमद लोन, तफज्जुल हुसैन परिमू और वहीदुर रहमान परा है। ये चार्जशीट सेक्शन 120 बी आईपीसी के तहत section 17, 18, 38, 39, 40 unlawful activities prevention act और section 25 one A A arms act और सेक्शन 6 एक्सप्लोसिव सब्सटेंस एक्ट के तहत ये चार्जशीट फाइल की गई है। और ये चार्जशीट पूर्व डीवाईएसपी Jammu Kashmir पुलिस के देवेंद्र सिंह के केस में फाइल की गई है। इस केस को लेकर जो नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी ने प्रेस नोट इशू किया है, उसमें उन्होंने ये कहा है, ये केस पुलिस स्टेशन काजीगुंड ने, police station Qazigund Kulgam district में, पुलिस स्टेशन काजीगुंड में एक एफआईआर रजिस्टर हुई थी जिसका नंबर है पाँच ऑब्लिक दो हज़ार बीस। ये ग्यारह जनवरी 2020 को ये एफआईआर लॉन्च की गई थी जब दो आत, हिजबुल मुजाहिदीन आतंकी संगठन के आतंकियों को गिरफ्तार किया गया था। उनमें से एक आतंकी का नाम था सैयद नवीद मुश्ताक, जो उस समय तथाकथित डिस्ट्रिक्ट कमांडर थे हिजबुल मुजाहिदीन के, डिस्ट्रिक्ट शोपियान के और गांदरबल के, और रफ़ी अहमद राथर, इनको भी गिरफ्तार किया गया था। इनके साथ एक सर्विंग, उस समय सर्विंग डीवाईएसपी Jammu Kashmir पुलिस के देवेंद्र सिंह गिरफ्तार हुए थे और एक और वकील साहब भी गिरफ्तार हुए थे जिनका नाम एडवोकेट इरफान शफी है। ये ए वन स्टॉप नाका के काजीगुंड के पास इनको गिरफ्तार किया गया था जब ये श्रीनगर से जम्मू आई ट्वेंटी कार में जा रहे थे और इस आई ट्वेंटी कार को चला रहे थे एडवोकेट इरफान शफी।
एनआईए ने केस रजिस्टर किया RC zero one oblique two zero two zero oblique NIA oblique Jammu और उसके बाद इस मामले में पड़ताल शुरू हो गई, इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गई। एनआईए ने इसमें ऑलरेडी एक चार्जशीट आठ मुजरिमों के खिलाफ, आठ एक्यूज के खिलाफ फाइल किया हुआ है और इन्वेस्टिगेशन के दौरान एनआईए ये कहती है कि इन्वेस्टिगेशन के दौरान जिन जिन लोगों के खिलाफ चार्जशीट फाइल की गई, जिसमें शाहीन अहमद लोन और तफज़्ज़ुल हुसैन परिमू हैं परिमू हैं, इनके, इनको लेकर एनआईए ने ये कहा है कि जब हमने पड़ताल की तो पड़ताल में हमें ये मालूम पड़ा कि हथियार एलओसी के आर पार करने का काम जो है वो शाहीन अहमद लोन और तफज़्ज़ुल हुसैन परिमू आतंकी संगठन हिजबुल मुजाहिदीन के लिए और लश्कर तैयबा के लिए कर रहे थे और ये लोग पैसा भी आतंकी गतिविधियों को समर्थन देने के लिए पैसा भी इकट्ठा कर रहे थे ताकि आतंकवादी गतिविधियां Jammu Kashmir में होती रहें। और ये सब कुछ ये इनके हैंडलर्स यानी जो लोग इनका जो जिन लोगों के हाथों में ये खेल रहे थे वो लोग पाकिस्तान में थे और इन्वेस्टिगेशन में ये भी पता चला है कि वहीदुर रहमान परा इस नेक्सस का एक इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट थे। एनआईए की इस सप्लीमेंट्री चार्जशीट को लेकर आज एक प्रेस नोट इशू हुआ है और इस प्रेस नोट में वहीदुर रहमान परा को टेरर फाइनेंसर कहना और ये कहना कि वो पैसा रेज भी करते थे और ट्रांसफ़र भी करते थे टेरर फंड्स आतंकी संगठन हिजबुल मुजाहिदीन को, वो इस कॉन्स्पिरेसी का एक अहम हिस्सा है, बहुत सारे सवाल खड़े करता है। क्या पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की अध्यक्षा महबूबा मुफ्ती को इस चीज़ की जानकारी थी? क्या वो जानती थी कि वहीदुर रहमान परा ऐसा कुछ कर रहे हैं? और एनआईए की चार्जशीट में और एनआईए की इन्वेस्टिगेशन में अगर ये सारी चीज़ें निकल कर आई हैं, कल जब एनआईए को ये सारी चीज़ें कोर्ट के समक्ष रखनी होंगी, क्या एनआईए के पास एविडेंस इतना होगा कि ये सस्टेन, ये सारे इल्ज़ामात सस्टेन कर सकें कोर्ट कोर्ट ऑफ लॉ में? क्योंकि अक्सर बहुत सारे मामलों में ऐसा देखने को मिला कि 12 साल बाद, 16 साल बाद, 18 साल बाद कोर्ट ने बहुत सारे लोगों को एक्यूट किया, यानी मुकम्मल तौर पर जितने भी इल्ज़ामात उनके ऊपर थे, केसेस थे, उन तमाम केसेस से बरी किया, क्योंकि अलग अलग इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी जो है वो एविडेंस पेश नहीं कर सकी। इस मामले में ये भी देखना होगा कि क्या एनआईए एडवोकेट एविडेंस कोर्ट के सामने पेश कर पाएगी, जिसके बाद जो है जितने भी लोग इसमें मुलजिम हैं इनकी कन्विक्शन हो। और उसके बाद एक और चीज़ कि क्या पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की लीडरशिप को इसके बारे में मालूम है। आने वाले दिनों में भी ये भी देखने वाला होगा कि क्या एनआईए वहीदुर रहमान परा तक ही महदूद रहेगी या इसके अलावा अन्य कुछ और लोगों को गिरफ्तार करेगी, उनके खिलाफ कार्रवाई करेगी। ये वो सारी चीज़ें हैं जिन पर आने वाले दिनों में नज़र होगी। लेकिन आज की बड़ी खबर यही है कि पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के नेता पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की यूथ विंग के अध्यक्ष रहे, Jammu Kashmir state sports council के सेक्रेटरी रहे और पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के मुख्य प्रवक्ता रहे वहीदुर रहमान परा को टेरर फाइनेंसिंग में एक कॉन्स्पायरेटर जो है एनआईए ने कह दिया है।